बच्चे जब छोटे से रोते हैं तो देखे बड़े बुजर्ग कहते हैं कि नाभी के आसपास हिंग लगा दो इसका दर देख दम गायब हो जागा बच्चा रोना बन कर देगा और वाकई में वो चीज असर करती है देखे जो हमारा शरीर होता है ना तो उसका जो सेंटर होत होता है नाभी जिसको कहते है कि बैली बटन अगर इसमें आप पर्टिकुलर और का इस्तमाल करेंगे पर्टिकुलर कोई प्रॉब्लम के लिए तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्फ होने लग जाएगी बहुत ही आसान सा इसमें तरीका होता है आपको करना क्या है रात को सोने से पहले दो या तीन बुंद पर्टिकुलर कोई ओईल की आपको नाभी में डाल देना है इसका इस्तमाल आप ड्रॉपर से कर सकते हैं ड्रॉपर इसलिए आपको केमिस के शौप पे आप मिल जाएगा नहीं तो देखिए प्लास्टिक की बॉटल साती है जिसका के आगे का जो नोजल होता है वो पॉइंटेड होता है ये भी आपको इसलिए मिल जाएगा किसी भी शौप पे वो बॉटल साप लेकिया और उसमें ओला भरके रख सकते हैं और रात को सोने से पहले दो या तीन ड्रॉप आपको नाभी में डालना है और क्या करना है अपने हलके हाथों से नाभी के आसपास clockwise दस बार आपको मसाज करना है और दस बार anti-clockwise यानि कि उल्टे से मसाज करना है पर इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है बहुत हलके हाथों से आपको करना है जरा भी आपको pressure नहीं देना है आपके चेहरे पे glow नहीं है एकदम चेहरा आपका एकदम से बिल्कुल भी मतलब अच्छा ही नहीं लग रहा है ऐसा लग रहा है बस dry हो गया है एकदम तो ऐसे में आपको बादाम का तेल या element oil का यूज करना चाहिए आपके जोडों में दर्द है आपको acidity की बहुत ज़्यादा problem है constipation की आपको हमेशा तकलीफ बनी रहती है तो ऐस से में आपको सरसो का या mustard oil का यूज करना चाहिए आपको dandruff है बालों में बहुत ज्यादा पीरेज में बहुत ज्यादा पेन होता है बच्चे होने में problem हो रही है यानि कि डॉक्टर इलाज सब करा दिया उसके बावजूद भी fertility में problem आ रही है तो ऐसे मिनारियल का तेल य यानि की अरंडी के तेल का इस्तमाल आपको करना चाहिए चहरे पे बहुत जादा पिंपल्स है घमोरिया है तो ऐसे में नीम का तेल आपको यूज करना चाहिए आप चाहते हैं कि आपके स्किन बहुत ही सॉफ्ट हो बच्चों की तरह एक दम ब्लो करें और एक दम मुलायम हो इम्मुनिटी लेवल आपका बहुत जादा स्ट्रॉंग हो जाए तो ऐसे में आपको घी का इस्तमाल करना चाहिए गाएं का देसी घी आपको यूज करना है ऐसे केस में आपको हलका सा उसको गुंगोना करना है और फिर अपनी नाभी में डालना है तो इन तेलों का आप इस्तमाल करें और देखें किस तरह से आपके जीवन में फरका जाएगा so I wish you all the best, God bless you, bye